नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल Universal Agrotech में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मक्के की फसल में बुआई करते वक्त और बुआई करने के कितने कितने दिनों के अंतराल में रासायनिक खाद देनी चाहिए, जिससे कि हमें फसल में ज़्यादा पैदावार और ज़्यादा उपज की बढ़ोतरी हो सके। आज के वीडियो के माध्यम से संपूर्ण जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ, तो दोस्तों वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। दोस्तों, makka ki fasal में ज़्यादा पैदावार बढ़ाने के लिए, उत्पादन बढ़ाने के लिए वक्त वक्त पर सही रासायनिक खाद का इस्तेमाल करना ज़रूरी होता है। दोस्तों, जब भी हम makka ki fasal के लिए खेत जोतते हैं तो उसी वक्त प्रति एकड़ चार ट्रॉली सड़ी हुई गोबर की खाद का इस्तेमाल करना चाहिए। ये जो चार ट्रॉली सड़ी हुई गोबर की खाद है वो पूरी तरीके से जिस खेत में भी हम मक्के की फसल लगाना चाहते हैं वहाँ पे पूरी तरीके से फैला देनी चाहिए। खाद डालने के बाद और अच्छी तरीके से उसे जोत लेना चाहिए। बारिश के बाद बारिश के बाद जब भी हम मक्के की बुआई करते हैं तो बुआई करते वक्त Npk पंद्रह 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 दानेदार खाद डाल लेनी चाहिए। प्रति एकड़ 40 से 45 केजी Npk पंद्रह पंद्रह खाद जो होती है दानेदार वो देनी चाहिए, क्योंकि जब भी मक्के की फसल जर्मिनेट होगी तब पोषक तत्व यानी कि Npk जल्द मिलने के कारण एकदम जोर से और तंदुरुस्त फसल होगी। फसल के जर्मिनेशन के बाद फसल में Npk की कमी के कारण जो पत्तियों में पीलापन आ जाता है, जो पीलापन देखने मिलता है, वो पीलापन Npk पंद्रह पंद्रह के इस्तेमाल से नज़र नहीं आएगा। उसी के साथ जो बाकियों की तुलना में इसकी जो ग्रोथ होगी वो ग्रोथ काफ़ी अच्छी दिखने मिलेगी। और जो दूसरा डोज होगा वो डोज हम फसल में खरपतवार का इस्तेमाल करने के बाद जो दूसरा मुख्य डोज होता है वो लगभग फसल में 25 से 30 दिनों की हो जाए तब हम इसके अंदर प्रति एकड़ 50 केजी यूरिया का इस्तेमाल करेंगे। साथ ही में 45 केजी डीएपी यानी कि डाई अमोनियम फास्फेट का इस्तेमाल करेंगे और इसके अंदर 5 से 6 केजी जिंक का भी इस्तेमाल करेंगे। ये जो संपूर्ण जो खाद बताया है मैंने, इसको एक ही जगह पे पूरी तरीके से मिक्स करके फसल के पास डालना चाहिए, जिससे कि जब भी हम फसल में पानी देंगे खाद आसानी से फसल की रूट्स तक चली जाएगी। इससे काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें देखने मिलेगा और पहले की तुलना में जो फसल है उसके अंदर अच्छी खासी उपज हमें देखने मिलेगी। अगर इसका आप इस्तेमाल करते हो तो आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही में बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलें, जिससे कि जब भी मैं अपने चैनल पर खेती संबंधी कुछ नए नए वीडियो डाल दूंगा तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।